नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं डॉक्टर गौरव शर्मा आपका लिए सेशन लेके फिर से एक बार। देखो दोस्तों, इंपॉर्टेंट ये है नॉमेनक्लेचर के आपने सवाल कर लिए होंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। COMMENT बॉक्स में मैंने देखा था तो अभी नॉमेनक्लेचर के बारे में लोगों ने नहीं पूछा था, इसका मतलब आपने पढ़ लिया है। बच्चों आज से जो हम शुरू कर रहे हैं वो है नेम रिएक्शंस, और नेम रिएक्शन के साथ साथ एक नए तरीके से मैं आपको इसको बताऊंगा। आपको ये समझना है ऑर्गेनिक में जब आप एक चीज को दूसरे में कन्वर्ट करते हैं, है ना, तो वो क्वेश्चन बहुत अच्छे से आते हैं, तो वहां एक तो अच्छा हाथ होना चाहिए आप सबका। अब एक से दूसरे में कन्वर्ट करना है तो दो बातें अच्छे से समझ में आनी चाहिए। नंबर वन, कहां पर आप हैं और कहां आपको पहुंचना है, मतलब गिवन क्या है और कहां आप पहुंच सकते हैं, इस विषय में आप बात करेंगे। अब बच्चों नेम रिएक्शन होती क्या है, अगर मैं सीधे तरीके से बात करूं तो जैसे आपने ऐड देखा होगा कि 18 मसालों का अचूक मिश्रण, पाव भाजी मसाला, तो अगर आप <laughs> डायरेक्ट वो मसाला डालते हैं तो एक ही स्टेप में काम हो जाता है। अदरवाइज आप कई मसाले लाएंगे, वो डालेंगे, तब पाव भाजी बनाएंगे। सेम इसी एनालॉजी से अगर बात करें तो लंबे तरीके से जाएंगे, कई सारे रिएजेंट यूज करेंगे या एक नेम रिएक्शन यूज करेंगे to get the desired result. इसी मुद्दे पे आज की हम चर्चा करेंगे। चेन बढ़ाने के लिए कौन-कौन सी रिएक्शन हो सकती हैं, चेन घटाने के लिए कौन-कौन सी रिएक्शन हो सकती हैं, कितने टाइप की ओवरऑल ऑर्गेनिक में रिएक्शन है और CBSE के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन सी रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। और जैसा मैंने आपसे कहा था, ना सिर्फ CBSE, जेईई मेंस और NEET के लिए भी आपके लिए बेनिफिशियल है। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। बहुत ही सिंपल तरीके से बच्चों हम चलते हैं, कॉमन सेंस सोचते हुए, कॉमन सेंस लगाते हुए। ये हमारा बोर्ड आता हुआ, देखो कहीं पर भी आपको लगे कि कोई ऐसी दिक्कत है, आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो आप COMMENT बॉक्स का यूज कर सकते हैं। ये स्ट्रीमिंग वीडियो होते हैं, मतलब बेसिकली आपके बाद में हम इसको थोड़ा सा लाइव स्ट्रीम में डालते हैं, तो आप देख लीजिए। चैट बॉक्स पे भी मैं देख लूंगा जो आएगा आफ्टर दी, जब मेरा ये पूरा लाइव आ जाएगा। सो बच्चों आइए आज का सेशन आरंभ करते हैं और बात करते हैं कुछ नेम रिएक्शंस की। देखो बहुत ही आसान सा कॉन्सेप्ट है। सबसे पहली बात तो ये समझना, दिमाग में टेंशन लोगे तो दिक्कत आएगी, टेंशन नहीं लोगे तो दिक्कत नहीं आएगी। ऑर्गेनिक रिएक्शंस भी मैं हमेशा से कहता आया हूं चार ही टाइप की हैं। ये वही चार तरीके हैं जो हम अपनी लाइफ में करते हैं। किस तरीके से भाई, हम या तो कोई चीज ऐड करते हैं अपनी जिंदगी में, तो वो हो गई एडिशन रिएक्शन, पहली चीज ये। या हम कुछ डिलीट करते हैं तो that will be known as elimination या हम सब्सटीट्यूट करते हैं, सब्सटीट्यूट करते हैं। एंड फाइनली दोस्तों हम क्या कर सकते हैं, रीअरेंजमेंट। अभी जैसे आप देखेंगे फेस्टिवल आने वाले हैं तो दिवाली के दौरान हम लोग रीअरेंजमेंट बहुत करते हैं, यहाँ का सोफा वहां लगा दिया, वहां का सोफा यहाँ लगा दिया। तो these all things are known as rearrangement. देखो बच्चों, फिर वही कहूंगा, फोकस बहुत जरूरी है। पूरा ध्यान इसी लेक्चर पे लगाओ, सब बात भूल जाओ। कई बच्चे उलझते रहते हैं, पेपर कैसा आएगा, हम कैसे तैयारी करेंगे। नमस्ते, उस चीज को हटाओ, सिर्फ अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो। जो बता रहा हूं इस पे ध्यान दो, क्लास वर्क कॉपी लेके बैठो, उस पे नोट करो, और कोई बड़ी बात नहीं है। अब बच्चों सबसे पहले हम देखते हैं इन चारों रिएक्शन के अंदर थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को बिल्ड करते हैं और इन चारों रिएक्शन के अंदर समझते हैं सबसे पहले एडिशन रिएक्शन कौन-कौन सी होती है। मेरे इस चैनल पे ऑलरेडी ये हमने डिस्कस किया है, बट फिर भी अब मैं आपको पूरा सीक्वेंस लेके चलना हूं, तो आपको इस सीक्वेंस को फॉलो करना है, तो आपको कोई टेंशन नहीं रहेगी। एडिशन रिएक्शन बच्चों एक बात सोचो, एडिशन के लिए जरूरी है कि आपके पास कोई भूख हो, आप कोई अपनी लाइफ में चीज ऐड करना चाहते हैं तो आप पहले उसके लिए रेडी, आपके पास कोई भूख होनी चाहिए, तभी तो आप उसको ऐड कर पाओगे। भाई बड़ी सिंपल, जो मैं हमेशा से एक बात कहता हूं, मान लो मैं बैठा हूं, आप बैठे हो, हम खाना खाने साथ बैठ गए हैं। थोड़ी देर बाद आप अराउंड 15-20 मिनट्स के बाद रोटी आती है, आप रोटी नहीं लेते, मैं रोटी ऐड कर लेता हूं। इसका मतलब मैं भी सैचुरेट नहीं हुआ था, तो मैं क्या था, अनसैचुरेटेड। तो एडिशन वहीं होगा जहां पर अनसैचुरेशन होगा। तो आपको ये चीज समझनी है कि एडिशन वो करता है जो अनसैचुरेटेड होता है, जो संतुष्ट नहीं है। देखो सैचुरेट हो गया, हम सॉल्युबिलिटी के दौरान भी इसी वर्ड को यूज करते हैं। अगर सैचुरेट हो गया तो और ऐड नहीं होगा सॉल्यूट, लेकिन अगर ऐड हो रहा है इसका मतलब अभी सैचुरेशन नहीं आया है, इसका मतलब अनसैचुरेटेड है। अनसैचुरेटेड मतलब बच्चों डबल और ट्रिपल बॉन्ड सोचोगे, आप इसको जानते हैं ये अनसैचुरेटेड है, आप इसको जानते हैं ये अनसैचुरेटेड है। इसके अलावा अगर मैं सी डबल बॉन्ड ओ की बात करूं या सी ट्रिपल बॉन्ड एन की बात करूं तो ये भी तो बेटा सिंगल बॉन्ड नहीं है, ये भी तो मल्टीपल बॉन्ड है, तो यहां भी एक लेवल ऑफ अनसैचुरेशन है। <clears throat> तो इस चीज को आपने अच्छे से क्लियर करना है। अब ऑर्गेनिक के अंदर मेरे दो ब्रह्मास्त्र हमेशा याद रखना। नंबर वन, रिएक्शन वहां बेचैनी जहां।
रिएक्शन वहां बेचैनी जहां, जहां पर अनस्टेबिलिटी नहीं है, जहां पर बेचैनी नहीं है, वहां पर रिएक्शन नहीं होगी। रिएक्शन के लिए बेचैन होना बहुत जरूरी है, तो रिएक्शन वहां बेचैनी जहां। दूसरा, आपको हर रिएक्शन को एसिड बेस के टर्म्स में सोचना है कि भाई सारी रिएक्शन जो है वो एसिड बेस के टर्म्स में है, यानी एक उसमें एसिड होगा, एक उसमें बेस होगा। यही हमें आइडेंटिफाई करना है कौन सा एसिड है कौन सा बेस है। चीजें बहुत लाइट लेके चलो, परेशान होने की जरूरत नहीं है। दूसरी बात, एसिड बेस सोचने का मतलब हो गया जो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है वो बेसिक इन नेचर है, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है वो एसिडिक इन नेचर है, और आपको इन्हीं दोनों टर्म्स के बाद में सोचना है। यहां पर देखिए इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है डबल बॉन्ड होने की वजह से, यहां और ज्यादा है ट्रिपल बॉन्ड होने की वजह से। तो अब क्या करें, आइए जरा देखते हैं। इन्हीं दो सिद्धांतों को लेके चलेंगे और समझना शुरू करते हैं। मेरे पास बच्चों ये प्रोपीन है। अब इस प्रोपीन में मैंने डाल दिया HBr। क्या डाल दिया बच्चों? HBr। रिएक्शन तो तभी होगी जहां पर बेचैनी होगी। देखते चलें, आनंद आएगा इसमें। रिएक्शन वही होगी जहां पर बेचैनी होगी। इस पूरे माहौल में बेचैनी कहां है? इस पे प्लस है, इस पे माइनस है। भाई पोलराइज्ड कंडीशन है ना, प्लस है ते माइनस है। अगर मैं ध्यान से देखूं तो क्या Br माइनस को कोई तकलीफ है? नहीं, Br माइनस को कोई तकलीफ नहीं। क्यों? अगर ध्यान से देखा जाए तो ब्रोमीन चाहता था कि उसको इलेक्ट्रॉन मिले, उसको एक इलेक्ट्रॉन की चाहत थी और वो उसको मिला है, नेगेटिव चार्ज है उसके ऊपर, लेकिन बेचारा H फंस गया। उसको तो इस तरह की चाहत नहीं थी, वो तो प्लस चार्ज नहीं चाहता था। इसका मतलब इन दोनों में कंपेरेटिवली H प्लस ज्यादा दुखी है। भाई मान लेते हो ना, आप कोई ऐसी जॉब में फंस गए जहां बहुत सारा आपको प्रेशर है, काम है, तो आप बेचैन रहेंगे। एक और एग्जांपल ले लो, आप मान लो सुबह से भूखे हैं, कुछ नहीं मिला आपको खाने को, तो आप फिर बेचैन हैं। तो अगर आप फिर बेचैन हैं तो आपको फिर क्या चाहिए भैया? खाना चाहिए। आप अनस्टेबल हो रहे हैं क्योंकि आप पे प्लस चार्ज है। अब देखो बेटा, यहां हमारे H प्लस साहब हैं जो हैं भूखे, प्लस चार्ज है इन पे, और यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, यहां लगा है बूफे। बूफे मतलब होता है ना दावत सी लग गई। तो एक तरफ H प्लस है जो है भूखे और एक तरफ लगा है बूफे, तो अब इनमें इंटरेक्शन होना लाजमी सी बात है। तो इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन होगा। अब एक्चुअली एक बात सोचो, होगा क्या क्या?
दोनों सोचते हैं, हम चीजों को बहुत ही आसानी से लेके चलेंगे और कॉन्सेप्चुअली अपने आप को स्ट्रॉन्ग करते जाएंगे, जिससे हमारे CBSE में मार्क्स अच्छे आ जाएंगे। मैं अभी आपको बताऊंगा नेम रिएक्शन CBSE में किस प्रकार लिखी जाती है। लिखना, प्रेजेंटेशन बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ये ध्यान रखना। CBSE में चीजों को प्रेजेंट करने के बहुत अच्छे मार्क्स आपको मिलते हैं, और अगर आपकी प्रेजेंटेशन ही ढीली हो गई तो आपके CBSE में मार्क्स खिल जाते हैं। तो मेरे बच्चे यहां पर अब H plus attack करेगा, इस पे तो नहीं करेगा, इस कार्बन पे और इस कार्बन पे अटैक करेगा। तो इसको तो मैं ऐसे ही लिख दूं, अगर मैंने इसको H plus दिया तो ये बॉन्ड तो खुलेगा और इसको प्लस मिलेगा। अब अगर मैं इसको H plus दे दूं तो H इसको मिल जाएगा, बॉन्ड खुल जाएगा, प्लस इसको मिल जाएगा। अब ये दो मेरे पास इंटरमीडिएट बनते हैं। इंटरमीडिएट की ज्यादा जानकारी के लिए आप COMMENT बॉक्स में डाल सकते हैं कि सर रिएक्शन इंटरमीडिएट के विषय में बताइए। मैं वैसे डाउटनट के ऊपर भी मेरे लेक्चर आते हैं तो वहां भी मैं इंटरमीडिएट्स के विषय में बता रहा हूँ, इंडक्टिव इफेक्ट भी बताया है मैंने, कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी बता रहा हूँ, सब वहां पर चल रहा है, वो भी चल सकता है, वहां भी आप देख सकते हो। यहाँ पर भी आपको मैं अगर आप चाहेंगे तो बता दूंगा। तो मेरे बच्चे यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है कि अब ये सेकेंड डिग्री कार्बोकैटायन है। सेकेंडरी कैसे, जिस पे प्लस चार्ज है वो दो और कार्बन से अटैच्ड है। देखो इस पे प्लस है ना बच्चे, इस पे प्लस है तो ये एक इससे अटैच है, एक इससे अटैच है, तो ये सेकेंडरी हो गया। यहां पर जिस पे प्लस है वो डायरेक्टली एक से ही अटैच है, तो ये प्राइमरी है। तो यहां मेरे पास प्राइमरी कार्बोकैटायन है और यहां मेरे पास सेकेंडरी कार्बोकैटायन है। अब मजेदार बात यहां पर यह है बच्चों, हर चीज अपने आप को स्टेबल बनाने की कोशिश करती है, ठीक है। एक सेकेंड जरा। ओके दोस्तों, सो ये हमने बात करी प्राइमरी कार्बोकैटायन और सेकेंडरी कार्बोकैटायन की। पॉजिटिव चार्ज था और ये हम जानते हैं ऑर्गेनिक में अगर चार्ज ज्यादा है तो आप अनस्टेबल हैं और चार्ज कम है तो आप स्टेबल हैं। भाई सीधी बात है, आप पे भूख ज्यादा लगी है सुबह से, आपको खाना नहीं मिल रहा तो आप अनस्टेबल हो जाएंगे, और आपको भूख थी बट खाना मिल गया तो आप स्टेबल होने जाएंगे। जैसे जैसे खाना मिलता जाएगा वैसे वैसे आप स्टेबल होते जाएंगे। एक छोटी सी बात है। तो अब बच्चों यहां से जब आगे बढ़ते हैं तो हम एक चीज समझेंगे यहां से। This is your primary carbocation, this is your secondary carbocation. यहां पर एक छोटी सी बात समझने की कोशिश करना, जैसे हम जानते हैं tertiary carbocation is more stable than secondary, is more stable than primary. बहुत सीधा सीधा सा मतलब है। तो इसका मतलब ये इंटरमीडिएट ज्यादा रहेगा, स्टेबल ज्यादा है तो बहुत देर टिक पाएगा, ये नहीं टिक पाएगा। प्राइमरी सेकेंडरी के सामने इतनी देर नहीं टिक पाएगा। सिंपल सी बात है, जो ज्यादा देर तक टिक पाएगा उसी को ब्रोमीन माइनस मिलने के चांस हैं। दो साल पहले आईआईटी जेई के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट की थी, नीट के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट करी थी, बीच में डिफिकल्टीज आई, हम रास्ता छोड़ के भाग गए। मान लीजिए सौ लोगों ने तैयारी शुरू करी थी, उसमें से नियर अबाउट थर्टी परसेंट ने तो पहले हथियार डाल दिए कि हमारे बस के नहीं है, we are not able to cope up, हम इसको नहीं दोनों को साथ साथ ले सकते। ऐसा अगर आपने किया तो आप एक एस्केपिस्ट अप्रोच के साथ जा रहे हैं। लाइफ में जब जब कोई डिफिकल्टी आएगी आप छोड़ देंगे। बट चलिए सत्तर परसेंट बच्चे टिके रहे, उसमें से भी बीस पच्चीस परसेंट ने कह दिया कि भाई हम तो अब बोर्ड पे फोकस कर रहे हैं, बाकी को छोड़ देंगे। इंस्पाइट कि अगर मैं बोर्ड के साथ भी मान लीजिए केमिस्ट्री फिजिक्स को मैं ट्वेल्थ के बोर्ड के साथ ही अच्छे से पढ़ता जाऊं, थोड़ा मैथ्स वो भी स्ट्रॉन्ग कर लूं, थोड़ा बायो वो भी स्ट्रॉन्ग कर लूं, तो मैं फिर भी बेटर परफॉर्म कर सकता हूं। लेकिन जो एंड तक टिका रहा, जो भिड़ा रहा, उसी के तो चांसेस हैं भैया सिलेक्शन के बहुत बढ़िया। वैसे ही यहाँ है ब्रोमाइन जो अगर बात करेंगे तो माइनस वाला जब आएगा तो वो किसको पसंद करेगा, जो टिका रहेगा। तो फाइनली ये टिका रहा, तो हमारा जो ब्रोमीन था वो इसी कार्बन पे आके लगा। तो हमारे पास जो मेजर प्रोडक्ट बना वो ये बना। माइनर तो ऑब्वियस सी बात है ये बनेगा ही, माइनर मतलब थोड़ा, मतलब कुछ परसेंट तो इसकी भी आएगी ना, तो ये बनेगा। मेरे बच्चों एक चीज समझो, कक्षा दस में हम जो सिंपल एडिशन करते थे, निकल डालते थे तो एक एच को और एक एच को मिल जाता था। वहां ये समस्या नहीं थी, समस्या इस एडिशन में थी, क्योंकि यहाँ एक एच प्लस है और एक बी आर माइनस है। किसे क्या दें? जब एक ही तरह की चीज थी तो डिवाइड करने में दिक्कत नहीं थी, लेकिन जब डिफरेंट चीजें हैं तो डिवाइड करने में दिक्कत है, किसको क्या दिया जाएगा। क्लियर है? तो बच्चों ये जो चीज हुई प्रोपीन से टू ब्रोमो प्रोपेन बना। पहली बात, कंपटीशन टेस्ट में वो आपसे पूछ सकता है कि मेरे भाई ये कौन सी रिएक्शन है, पहला अटैक H plus ने किया है तो ये इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है। देखो चीज दोनों ही ऐड होंगी, प्लस वाली भी और माइनस वाली भी, लेकिन क्योंकि पहला अटैक प्लस ने करा तो ये इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है और उसके साथ साथ ये स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन को फॉलो करता है। और बच्चों इसी में आपको जान के बड़ी तसल्ली मिलेगी, इसी रिएक्शन को बोला जाता है मार्कोवनिकोव्स एडिशन। ठीक है बेटा, अब एक चीज समझना पड़ेगा और से, अगर मैं देखूं तो Markovnikov is a type of electrophilic addition. दूसरा, proceeds by carbocation stability mechanism. Done है। कुछ अब लोग यहाँ पर एक बात ये भी कहते हैं और हम भी उसको एग्री करते हैं, एक छोटा सा ट्रिक बना देते हैं कि भाई देख लेते हैं कि यहाँ पर जब हमने स्टार्ट किया था तो यहाँ पर दो एच थे। देखो दो लोगों में एडिशन होना था, इसके पास दो एच थे, इसके पास एक एच था। पैसा पैसे को खींचता है, एच एच को खींचता है। यानी ये बोला गया कि जिस पे ज्यादा एच है उसको एच दे दो, जिस पे एच कम है उससे बी आर दे दो। तो जिस पे एच ज्यादा थे उसको एच मिल गया, जिस पे बेचारे पहले ही एच कम थे उसको फिर आपने बी आर माइनस चिपका दिया, अमीर को और अमीर कर दिया, गरीब को और गरीब कर दिया। एक छोटी सी बात यहाँ पर बोली जाती है कि दिस विल फॉलो, एक ट्रिक बोला जाता है ये कि this will follow rich becomes richer and poor becomes poorer. लेकिन यहाँ पे एक समस्या है बच्चों, हर जगह नहीं चलती। इसे हम जानते हैं ना, ट्रिक जो होती है वो किसी खास दायरे में चलती है। जैसे बाइक के ऐड आता है, टीवी पे लिखा होता है 80 किलोमीटर पर लीटर, स्टार बना होता है कि भाई अंडर स्टैंडर्ड कंडीशन। इसी प्रकार कोई भी ट्रिक आप साइंस में कहीं भी पढ़ेंगे, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, मैथ्स में, तो उसके साथ एक अंडरलाइंग कंडीशन होती है जिनको हमें देखना होता है। चलिए तो वो क्या है उसको भी जरा देखते हैं और समझते हैं आगे ट्रिक किस तरीके से हम समझेंगे। <coughs> देखो बच्चों, अगर इस प्रकार का बहुत सिंपल मैं आपको एक तरीका समझा रहा हूं, इसके ऊपर ज्यादा क्वेश्चंस हम करते हैं। जो बच्चे पर्टिकुलरली Organic Chemistry की मेरी वर्कशॉप ज्वाइन करना चाहते हैं, जो कि ओवरऑल अगर हम ध्यान से देखें तो एक पूरा पैकेज है और बहुत ही मिनिमम टिकट साइज में मैंने रखा है उसका, क्योंकि ऑनलाइन है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो पूरा ऑर्गेनिक का जो वर्कशॉप है, यानी वर्कशॉप इन द सेंस आपको एक साल का पूरा पीरियड मिलता है जहां आप ऑर्गेनिक का पूरा ज्ञान ले सकते हैं। मेरी सारी क्लासेस जो कि मल्टीपल टाइम होती है आप वो अटेंड कर सकते हैं और उसके साथ साथ क्वेश्चंस प्रैक्टिस बहुत ज्यादा उसमें मैं कराता हूँ, क्योंकि देखो यूट्यूब पे इतना टाइम मैं नहीं दे पाता हूँ, वहां मैंने ओवरऑल कर रखा है। उसकी ज्यादा जानकारी के लिए आप मेरी वेबसाइट पे जाके रजिस्टर कर सकते हैं, फिर मैं आपसे बात कर पाऊंगा। तो बच्चों, या व्हाट्सएप नंबर गिवन है, व्हाट्सएप डाल दीजिए, आपको उसका लिंक मिल जाएगा। देखो इस तरीके से आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर डालेंगे एच बी आर। जब एच बी आर डालेंगे फिर वही कहानी, इस पे प्लस इस पे माइनस, कहानी फिर वही चलेगी। इंटरमीडिएट वैसे ही बनाओ, कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं, ये ऐसे हो जाएगा।
और यहाँ H लगाएंगे तो यहाँ प्लस हो जाएगा। हमें पता है ये नहीं बनेगा, यही ज्यादा बनेगा, लेकिन अब इसमें भी एक खास बात है। देखो बच्चों, मान लो मैं, वरुण और अनूप साथ में बैठे थे, मैं कोने में बैठा था, आज मैं खाना नहीं लाया था तो मैंने, वरुण बीच में बैठा था, अनूप इधर बैठा था। वरुण मुझे अपने टिफिन में से पराठा और सब्जी देने लगा। मैंने वरुण को बोला, वरुण अगर बेटा आप, वरुण यार अगर तुम इधर आ जाओगे और मैं बीच में आ जाऊंगा तो मैं अनूप का भी खाना शेयर कर लूंगा और तेरा भी खाना शेयर कर लूंगा। वरुण ने कहा ठीक है। तो वरुण अपनी प्लेस को छोड़ के इधर आ गया, अनूप वहीं बैठा रहा, मैं बीच में आ गया। एक शिफ्टिंग हुई। ये जो प्लस था इसने अपने पड़ोस वाले एच से बोला कि एच भैया अगर आप इधर आ जाएंगे तो मैं इधर चला जाऊंगा, और क्योंकि मैं सेकेंडरी हूं और अगर मैं इधर पहुंच गया तो मैं टर्शरी हो जाऊंगा। अभी मुझे दो ही लोगों से खाना मिल रहा है, अगर मैं इधर पहुंच गया तो मुझे तीन लोगों से खाना मिल जाएगा और मैं ज्यादा स्टेबल हो जाऊंगा। एच भैया ने कहा, वही वरुण की तरह, वरुण भी अच्छे दिल का आदमी है, ऐसे एच भी अच्छे दिल का आदमी है। एच ने बोला ठीक है दोस्त, तुम इधर आ जाओ, मैं इधर आ जाता हूं। अब यहां से एच जब चलेगा, अब एक चीज सोचो, यहां से जब एच चलेगा इसकी तरफ और यहां पर प्लस को खत्म करेगा तो एच माइनस का आना जरूरी है। एच माइनस इस तरफ आएगा तो फिर यहां पर प्लस हो जाएगा। तो बड़ी सिंपल सी बात सोचो, एक तो शिफ्ट कौन हुआ, शिफ्ट एच माइनस हुआ। एच माइनस का जो शिफ्ट है उसे हाइड्राइड शिफ्ट कहा जाएगा। क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज क्लोराइड, ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज ऑक्साइड, तो मेरे भाई हाइड्रोजन पे हाइड्राइड। सिंपल सिंपल बातें, इतनी हाई तो बाकी तो जरूरत ही नहीं है, सिंपल लॉजिक है। तो अब यहां पर आ गया ये H और यहां आ गया ये प्लस और ये बन गया, बड़ा सिंपल। अब अगर हम आगे देखें तो अब Br यहां लगेगा, तो मेरा जो प्रोडक्ट मिलेगा बच्चों वो मुझे ये मिलेगा, क्योंकि यहां पर क्या हुआ है, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। मेरी बात एक बात बड़े ध्यान से समझना, मैंने कहा वन टू, पहली पोजीशन से एच दूसरी पे आया। ऐसा भी नहीं है कि मैं दूसरी लाइन में कोई बच्चा बैठा उसको बुला के बोल लूंगा, नहीं मैं तो भूखा हूं ना, मेरे पे तो कमजोरी है इस समय। ऐसे ही प्लस के अंदर भी इतना नहीं एनर्जी मानोगे कि आप इतना ज्यादा शिफ्ट करेगा, तो वन टू तक ही शिफ्ट करा सकता है। पहली पोजीशन से सेकंड पे गया है, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। आपको टू ब्रोमो टू मिथाइल ब्यूटेन मिलता हुआ। तो एक चीज ध्यान रखना, आपको प्रोसेस ही फॉलो करना है। अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पर रीअरेंजमेंट, इसी को रीअरेंजमेंट कहते हैं दोस्तों, रीअरेंज हुआ, अगर आपको लगता है कि रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, तो आप उसको चलने दीजिए। आपको लगता है कि रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी है तो आप वो ट्रिक मत लगाइएगा रिच बिकम रिचर वाली, आप पहले फॉलो कीजिएगा। आपको मैं बता दूं, CBSE के अंदर शिफ्टिंग वाला क्वेश्चन नहीं आएगा, तो डोंट वरी, मैं मैक्सिमम वही सोचना, ध्यान से वैसे चलना। चलिए अब बच्चों ये हमने मार्कोनिकॉफ एडिशन को समझ लिया अच्छे से। This is first type of reaction जो कि हमने देखा कि, अ, मार्कोनिकॉफ एडिशन जो है वो चलता है। मैंने पूरा मैकेनिज्म भी आपको इसका बताया है। अब बच्चों अगर इसका रिवर्स हो जाए, यहां पर डाल दूं मैं एच बी आर और साथ में डाल दूं मैं बेंजोइल पेरोक्साइड, क्या डाल दूं? इन सभी के मैकेनिज्म भी अगर कोई समझना चाहता है, जो कि CBSE के पॉइंट ऑफ व्यू पे इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। वैसे मैंने आपको मार्कोनिकॉफ समझाया, लेकिन CBSE पे इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। वैसे मेरे सारे वीडियोस पड़े हैं इसके भी, बट फिर भी अगर कोई समझना चाहता है तो इसी में COMMENT बॉक्स में डाल दीजिए कि सर इसका भी मैकेनिज्म समझा दीजिए, ताकि मुझे भी लगे। बच्चों देखो, LIKE करोगे, SHARE करोगे, SUBSCRIBE करोगे, मुझे भी स्ट्रेंथ मिलेगी कि हाँ वाकई में यूट्यूब के ऊपर आ, मैं अगर अच्छा बढ़ाने की कोशिश करता हूँ, मैं अगर कोशिश करता हूँ कि मैं बेटर तरीके से चीज़ों को प्रेजेंट करूँ, तो उसको भी लोग पसंद करें, कॉन्फिडेंस बढ़ता है, मजा आता है। मैंने पहले भी चीज़ें शुरू करी बट रिस्पॉन्स उसमें उस तरह से नहीं। देखो बेटा, हम सब्जेक्ट के ऊपर फोकस कर सकते हैं अगर आप पढ़ना चाहते हैं, ठीक है। आई एम विद यू, परेशान मत हो, अच्छा एक सोर्स है, है ना। जितना भी टाइम मैं यूट्यूब पे दे सकता हूँ उतना मैं आपके लिए दूंगा, बट SUBSCRIBE करो, LIKE करो, SHARE करो। बढ़ते सब्सक्राइबर से मेरा भी कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि हाँ नहीं मेरे भी लोग चीजें आ रही है इसमें। तो बेंजोइल पेरोक्साइड डाला जाएगा, तो एक चीज देखिए रिवर्स हो जाएगा। अब इस केस में ब्रोमीन यहां लगेगा, तो मार्कोनिकॉफ का उल्टा हो जाता है। ये क्यों हो जाता है? बिकॉज ये फ्री रेडिकल एडिशन है। जानने के लिए जरूर COMMENT बॉक्स में डालिएगा। एक चीज ध्यान रखिएगा, एंटी मार्कोनिकॉफ कहा जाता है लेकिन होता खाली एच बी आर के साथ ही है। एच सी एल में भी क्या हो जाएगा, मार्कोनिकॉफ ही होगा, चाहे मैं बेंजोइल पेरोक्साइड डाल दूं। This is anti Markovnikov addition, इसी को बोला जाता है खराश इफेक्ट और इसी को बोला जाता है परऑक्साइड इफेक्ट। तो ये ध्यान रखना। अब देखो बच्चे, जैसा मैंने आपसे कहा था कि मैं बताऊंगा कि कैसे CBSE बोर्ड के अंदर एक नेम रिएक्शन लिखी जाती है फॉर गेटिंग गुड मार्क्स। देखो अब आपको मैंने मार्कोनिकॉफ, एंटी मार्कोनिकॉफ बताए। अभी आप halo alkane and haloarene नाम के चैप्टर के अंदर जो आई वी रिएक्शंस हैं, जो इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, उनको देखेंगे तो आपको ये मालूम है कि जब आप हेलोजन डेरिवेटिव की बात करते हैं, आइए इस चैप्टर की हम बात करते हैं और इसकी जो इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन है उनकी बात भी की जाती है। तो हेलोजन डेरिवेटिव की जब बात मैंने शुरू करी तो बच्चों एक चीज समझने की कोशिश करना, यहाँ पर सबसे पहले मेथड ऑफ प्रिपरेशन में जब हम फ्रॉम अल्कोहल बनाते हैं तो कुछ रिएक्शंस आती हैं, आप उसमें एच सी एल डालते हैं, Z N C L two के साथ आप सब कुछ करते हैं, परंतु अल्कोहल से हैलाइड बनाने की सबसे बढ़िया जो रिएक्शन है वो S O C L two वाली मानी जाती है।
इसमें आपको ये मिलता है, साथ में SO2 मिलता है जो कि गैस में उड़ जाता है, HCl मिलता है जो भी गैस है उड़ जाता है। तो एक छोटी सी बात समझना कि जो साइड प्रोडक्ट हैं ये खुद ही उड़ जाते हैं। भाई किसी भी रिएक्शन में अगर जो साइड के लगने वाले प्रोडक्ट्स हैं, जो बाई प्रोडक्ट्स हैं, अगर वो खुद ही उड़ जाएं, कोई दवाई आपने खाई और उसके साइड इफेक्ट थे लेकिन वो खुद ही एक दो घंटे में सबसाइड हो गए, तो वो दवाई तो बहुत मस्त है। अभी कोविड नाइनटीन की वैक्सीन की बात हो रही है, उसके साइड इफेक्ट आ रहे हैं, लेकिन इन मेजर केसेस वो साइड इफेक्ट फाइव टू सिक्स आवर्स में खुद ही सबसाइड हो रहे हैं। और अगर उनका कोई प्रोलॉन्ग इफेक्ट नहीं है तो that will be very good vaccine. That depends कि हमारी अर्थ का फ्यूचर कैसा है। ठीक है बच्चों, सो <clears throat> अब जो है यहां पर इस रिएक्शन का नाम है डार्जन्स प्रोसेस। तो अब अगर मैं इस रिएक्शन को ध्यान से लिखूं, अब आप कहेंगे सर एनसीईआरटी में तो ये नाम नहीं है। मेरे बच्चे फुल मार्क्स लाने के लिए कुछ अलग चीज होनी चाहिए ना। जैसे मूवीज के अंदर स्टोरी से डिफरेंट होके कोई ना कोई एक आइटम सॉन्ग डाला जाता है, उसी प्रकार अगर आपके आंसर में कुछ स्पाइस नहीं है तो आपके आंसर को बढ़िया मार्क्स मिलने के चांसेस भी कम होते जाते हैं। भाई चेकर के दिमाग में कुछ ऐसा आना चाहिए ना कि हाँ इस बच्चे ने कोई डिफरेंट लिखा है। So Darzen's process is the best method to convert alcohol into halogen derivative via SOCl2 thionyl chloride कहा जाता है इसको। तो इसको लिखते हुए आप कैसे करेंगे, सबसे पहले रिएक्शन का लिखेंगे objective, to convert alcohol into halogen derivative. बच्चों मेरी एक बात ध्यान रखना, कहीं भी मार्क्स मिलते नहीं हैं, लेने पड़ते हैं। लिखोगे उसके ऊपर होगा, कोई भी चीज खैरात में नहीं बढ़ती, उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है तब जाके वो चीज मिलती है। सो ऑब्जेक्टिव लिखेंगे, उसके बाद रिएजेंट्स यूज। देखिए मैं बिल्कुल वैसे चला रहा हूं जैसे हम प्रैक्टिकल कॉपी में लिखते हैं। SOCl2 आप यूज करेंगे, फिर अल्कोहल आपके पास होनी चाहिए, है ना। फिर एग्जाम्पल आप देंगे एक रिएक्शन का, यहां पर आप लिखेंगे ROH SOCl2 RCl plus SO2 plus HCl। फिर आप लिखेंगे यहाँ एरो बनाएंगे, फिर आप लिखेंगे बोथ द साइड प्रोडक्ट, यहाँ पर आप लिखेंगे स्पेशल मेंशन क्या है इसके अंदर, both the side products are gaseous in nature and they will escapes out. As because of high yield, this reaction is the best method to convert alcohol into halogens. So ये एक हमारा आ गया, ठीक है, डार्जन्स प्रोसेस। इसके बाद बच्चों हैलाइड एक्सचेंज रिएक्शन हम लोग यूज करते हैं। देखो मेरे बच्चों कुछ भी नहीं है, हमारे पास चार हेलोजन हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन ते आयोडीन। अगर मैं ध्यान से देखूं इन सभी के अंदर मैं देखूं तो फ्लोरीन हाईली रिएक्टिव है, it will react in dark, ये तो डार्क में भी रिएक्ट कर जाता है। क्लोरीन को सनलाइट चाहिए रिएक्ट करने के लिए। ब्रोमीन भाई साहब सनलाइट भी दे दो, हीट भी दे दो, और आयोडीन के साथ एक समस्या है कि इनको सनलाइट भी दे दो, हीट भी दे दो और कैटालिस्ट भी दे दो, तब जाके ये भाई साहब कहते हैं कि हाँ अब चलो रिएक्ट करना है, अरे कर लेंगे यार। Fluorine highly reactive, iodine least reactive. अच्छा क्लोरिनेशन तो हम डायरेक्ट कर लेते हैं, चलो हेलोजिनेशन रिएक्शंस के अंदर जब कहते हो। ब्रोमीन भी सेलेक्टिव है, कर, कर ही लेता है। फ्लोरीन के साथ क्या है, एकदम से रिएक्ट करेगा भैया तो ब्लास्ट कर देगा, पता लगा बत्ती बुझ गई साइंटिस्ट की जो रिएक्शन कर रहे थे। और आयोडीन तो बहुत सुस्त है, अब क्या करें। एक एग्जांपल लेते हैं, मान लो एक शादी में या फंक्शन में जाना है, आपके पास आपका भाई ऐसा है बहुत ही लड़ाकू, हर बात पे लड़ लेगा भाई साहब। अब उसके साथ भेज दिया तो वो तो रिश्तेदारी खत्म करके आ जाएगा लड़ाई के अंदर। अब उसके साथ आप क्या करेंगे, एक समझदार पोलाइट, इस पोलाइटली जो स्पीक करता हूँ, जो बोलता हूँ प्यार से, उस बंदे को भेजेंगे। कहीं वो लड़ भी ले तो समझा देगा, यार बच्चा है छोड़ो ना यार। इसका मतलब क्या है कि मैंने पहले सी एच थ्री सी एल बनाया और उसके अंदर मैंने ए जी एफ डाल दिया। अब ए जी एफ क्यों डाला भाई, फ्लोरीन तो नॉन मेटालिक नेचर है और ए जी जो मेटल है वो मेटल कैसी है, वो थोड़ी सी सुस्त मेटल है। अब सुस्त मेटल है तो बढ़िया है। फ्लोरीन की एक्टिविटी को सिल्वर जो है वो मैनेज करेगा बस, और हमें मिलेगा C H three F halide exchange, और यहां पर मुझे मिल गया ए जी सी एल, है ना, थोड़ा सा बेटर चीज ताकि रिएक्शन बेटर मैनेज हो जाए। ये साहब थे समझाने वाले हमारे स्वार्ट्स अंकल, तो इसे कहते हैं स्वार्ट्स रिएक्शन। क्योंकि समझ में आ गई ना। और अगर इसी में मुझे मान लो आयोडीन की बात करनी है तो मुझे एक्टिव चाहिए, फिर तो मैंने एन ए आई डाल दिया। अब बच्चों यहाँ मैं लगाता हूँ एसीटोन, क्यों लगाता हूँ ये आपको सोचना है और आपको डालना है, नहीं भी आएगा तो मैं बता दूंगा, इसके अंदर कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है। और ये समझाने वाले साहब थे हमारे फिंकलस्टीन साहब। तो ये स्वार्ट्स रिएक्शन हो गई, ये फिंकलस्टीन रिएक्शन हो गई। सो बच्चों आज हमने कुछ नेम रिएक्शन स्टार्ट करी और कैसे मैं पढ़ाऊंगा ये मुझे समझ में आया, है ना। आपको समझ में आया कैसे करना है, ये मैंने समझाने की कोशिश करी है। थोड़ा सा एक काम करना, थोड़ा SHARE करना, LIKE करना, SUBSCRIBE करना अगर नहीं किया है तो, और कर लिया है सब्सक्रिप्शन तो अपने दोस्तों में SHARE करना। वैसे मैंने मंडे और वेडनेसडे का दिन सोचा है, लेकिन अगर मुझे रिस्पॉन्स अच्छा मिलेगा तो मैं डेली ये लेक्चर डाल दूंगा, थोड़ा और डिटेल में ले जाऊंगा और नोट्स भी अच्छे लिखवा दूंगा। ठीक है दोस्तों, सो आई होप आपको समझ में आया होगा। COMMENT बॉक्स में अपने डाउट डाल दीजिएगा। अगले लेसन में हम बात करेंगे जो कि वेडनेसडे को आएगा, कुछ और रिएक्शन जैसे कि सैंडमेयर क्या है, गैटरमैन क्या है, डायजोटाइजेशन क्या है, वुड्स, वुड्स फिटिक और फिटिक क्या है, S N one S N two कैसे आप समझेंगे इजीली CBSE के लिए, ठीक है, वो आप देखेंगे। मल्टीपल रिसोर्सेज के साथ मैं आपके पास हूँ, मेरे पास वो चीजें हैं। तो आई होप आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे। प्लीज मिलते हैं अगले session में। नमस्कार दोस्तों।